भाजपा जिला उपदच पर जमीन हर्पने का लगा आरोप पीरता ने स्पी ओफिस के सामने रोड पर लेट कर किया प्रदर्शन यूपी के जनपसा जहांपूर से संसनी खेच मामला सामने आया है यहां पर एक पीरता बुदबार को S.P. आफिस के सामने सड़क पर लेट कर परदसन करने लगी उसका आरोप है कि खुद को भाजपा जिला आउपदस कहने वाले दवंग ने उसकी जमीन पर कबजा कर लिया है 40 साल बाद पुलिस ने मकदमा दर्ज किया है लेकिन अभी तक आरोपियों की गरफतारी नहीं हुई है जिससे होसला बुलंद भुमाफिया दवंग उनको जान से मानने की कोशिश कर रहे है दरसल यह पूरा मामला थाना जलालाबाद छेतर के खनार का है यहां की रहने वाली पीड़िता मंदालिसा देवी पत्नी रामचंदर पांडे ने स्पी को दिये सिकायती पत्र में बता है कि उनकी जमीन पर बाबा उर्फ ग्यानेस देवेस रजनीस पुत्रगर बाबुराम नानू पुत्र देवेस ने धोका धड़ी कर कपजा कर लिया है देवेस खुत को भाजपा का जिला उपादच बताता है पीड़ता की मदद पूरु सैनिक छोटे लाल उर्फ माखन कर रहे हैं पुलिस ने 40 साल बाद 24 मई 2003 को उच्च अधिकारियों के आदेश पर उक्त आरोपियों के खिलाब मकदमा दर्ज किया है आगे की पूरी तब दूख रहा है अधिक खार रहा है जवारा दवा दवादे है बाब भाई साब खाके जिलाओ पाधे उड़े ऊपने आप बावरा मजड़के मार पीज घंसा निका दिया आवास इस पटपे साब पादे कि अब ख़चा दिल बायरा नाइध ए निचे निकालते हैं अब तो आप इसके लिए पोली सब्सक्राइब से मिलिये इसकी अधिकारी से मिलिये आप लोग यहां बढ़क पर लेकार हैं तब टेकार रहा है। कहांग रहने वाली हो। करहांगे रहने वाले हैं। हां। जिलागर का शायजापुर लगता है। और अध्धाना गड़का वहां का लगता है। खड़ार का। जादे कदरफा है। हमारा सब धन्ठीन लिया। मेरे पती को निकाल दिया मार पीट की मेरी लड़की एक कब जेम कर ली मुझे मार पीट ले ना मुझे खाने को है ना पीने को ना मेरा आदमी कुछ कर गया है तो इसकी शिकायत किसी अधिकारे जिकी आपने लेगी किसी ने भाई नहीं चुनी